alkaline water आजकल बहुत ज़्यादा मार्केट किया जाता है। काफ़ी लोग हमसे जानना चाहते हैं क्या ये अच्छा है एक्चुअल में, क्या एडेड कॉस्ट जो हम alkaline water के लिए पे कर रहे हैं उसमें कुछ एडेड पेशेंट को बेनिफिट मिल भी रहा है कि नहीं, क्या नॉर्मल व्यक्ति को भी सादा पानी छोड़ के alkaline water पीना चाहिए, क्या रिकमेंडेशन है और क्या एक्चुअल में उसके बेनिफिट्स हैं कंपेयर टू जितना एडिशनल कॉस्ट हम उसके लिए पे कर रहे हैं उसमें क्या बेनिफिट्स है, घर पर कैसे alkaline water बना सकते हैं और उसको कैसे उपयोग में ला सकते हैं, कितना उपयोग में लाना चाहिए, इन सब चीज़ों पर आज डिस्कस करेंगे। alkaline water के बारे में काफ़ी लोगों ने हमसे पूछा था, आज उनको डाउट्स या क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। P H basically base hydrogen ions का कॉन्सेंट्रेशन होता है जो कि किसी भी सोल्यूशन में हम चेक करते हैं। बेसिकली जितना ज़्यादा पी एच होता है उतना बॉडी उतना वाटर अल्कलाइन होता है या कोई भी सब्सटेंस अल्कलाइन होता है। जितना लो पी एच होता है, यानी एक से छः के बीच में अगर पी एच है तो वो एसिडिक है, अगर सात से ज़्यादा है तो वो पी एच अल्कलाइन है। जितना ज़्यादा अल्कलाइन पी एच है उसको वैल्यूज जितनी बढ़ते जाती है उतना ज़्यादा अल्कलाइन सब्सटेंस को माना जाता है। नॉर्मल पानी का पी एच लेवल सेवन होता है, यानी नॉर्मल पी एच जो न्यूट्रल लेवल्स होता है, ना एसिडिक ना अल्कलाइन, सेवन के आसपास जो रहता है वो नॉर्मल होता है। बॉडी का पी एच भी नॉर्मली सेवन पॉइंट फोर के आसपास रहता है, यानी नॉर्मल पी एच में ना ज़्यादा अल्कलाइन होता है ना एसिडिक होता है। एसिडिक वाटर अगर बोलेंगे तो उसमें पी एच जो है सेवन से कम हो जाएगा। alkaline water तब बोलेंगे जब पी एच बढ़ जाएगा, यानी एट या नाइन के आसपास हो जाएगा। पी एच हाई होने का ये मतलब नहीं कि alkaline water में पी एच बारह तेरह हो जाएगा, नहीं तो फिर वो बहुत ज़्यादा डेंजरस हो जाएगा और फिर वो बॉडी को इरोड कर देगा, ख़राब कर सकता है, नुकसान कर सकता है। बहुत ज़्यादा अल्कलाइन भी नहीं रख सकते। एट या नाइन के बीच में अगर पी एच उसका रहता है तो वो कंपेरेटिवली alkaline water माना जाता है। alkaline water के कुछ बेनिफिट्स बताए गए हैं। alkaline water <coughs> बेसिकली बॉडी के एसिडिक कंटेंट को न्यूट्रलाइज करता है। जब हम खाना खाते हैं तो उसको एसिडिक जो पेट में निकलता है वो न्यूट्रलाइज करता है। तो जिन लोग को भी एसिडिटी का प्रॉब्लम है, रिफ्लक्स का प्रॉब्लम है, alkaline water उनके लिए बेनिफिशियल है। सेकेंडली, सिर्फ पी एच के बेसिस पे वाटर को अल्कलाइन नहीं बोलते, उसमें कुछ अल्कलाइन मिनरल्स भी होते हैं और एक नेगेटिव ऑक्सीडेशन रिडक्शन पोटेंशियल यानी negative O R P, negative O R P रहता है। ये बेसिकली एक एंटीऑक्सीडेंट कितना पानी का तत्व है उसको मेजर करने के लिए यूज किया जाता है। जितना ज़्यादा अगर ओ आर पी रहेगा, जितना ज़्यादा नेगेटिव ओ आर पी रहेगा, उतना ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी रहेगी। तो बेसिकली बॉडी में माना जाता है कि ऑक्सीडेंट रेडिकल्स जो है ये नुकसान करते हैं, बॉडी में तरह तरह के हार्ट अटैक्स और तरह तरह के इन्फ्लेमेटरी प्रॉब्लम्स करते हैं, तरह तरह के ऑटो इम्यून डिजीजेस भी करते हैं। तो जितने भी ऑक्सीडेटाइज रेडिकल्स या जितने की फ्री रेडिकल्स होते हैं वो बॉडी को नुकसान करते हैं। ये बॉडी में जितना नेगेटिव ओ आर ओ पी रहेगा वो उतना एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी रहेगा उसके बेसिस पे ऑक्सीडेशन रिडक्शन पोटेंशियल अगर नेगेटिव रहेगा तो इस पानी में वो फ्री रेडिकल्स को कम करने में थोड़ा हद तक मदद करेगा। तो ये इसका बेसिक बेनिफिट है कि एक तो एसिडिटी को कम करता है, दूसरा रिफ्लक्स वाले पेशेंट में जिनको भी गैस्ट्रिक एसिड रिफ्लक्स का प्रॉब्लम है उसमें पेप्सिन जो एंजाइम है जो गैस्ट्रिक एसिड बनाने में या एसिडिटी वाले पेशेंट में सबसे ज़्यादा परेशान करने में जिसका काम होता है उसको भी ये न्यूट्रलाइज करता है, तो एसिड रिफ्लक्स को भी कम करता है और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी है वो भी बेनिफिशियल है। इसके अलावा कुछ और बेनिफिट्स भी हैं कि एक तो ये आ, पानी जो लोग पीते हैं, कुछ स्टडीज़ ने शो किया है कि जो alkaline water पीते हैं एज कम्पेयर टू वो लोग जो रेगुलर वाटर पीते हैं उनके ब्लड की थिकनेस या विस्कोसिटी थोड़ी कम पाई गई है। यानी कि alkaline water आपकी ब्लड को ज़्यादा डाइल्यूट करता है as compare to blood regular water. अब ये ऑब्वियसली लोग बोलेंगे कि जितना ज़्यादा डाइल्यूट पानी रहेगा या ब्लड रहेगा उस हिसाब से आपका हार्ट अटैक आने का चांस कम हो जाएगा। हालांकि इसका एग्जैक्ट क्लिनिकल कोरिलेशन नहीं पता है कि ये पानी पीने से हार्ट अटैक के चांसेस कितने हद तक कम हो जाते हैं और ये पानी पीने से जो लोग नहीं पी रहे हैं और जो लोग पी रहे हैं उसमें मृत्यु दर को कितना बेनिफिट मिलेगा, ऐसा कोई बड़ी स्टडी नहीं। पर हाँ, ब्लड की विस्कोसिटी भी को भी कुछ कम करता है। इसके अलावा ये इसका बेनिफिट ये भी है कि जो एजिंग यानी उम्र होने का प्रॉब्लम होता है वो भी ऑक्सीडेंट तत्व की वजह से होता है, तो उनको भी ये कम करता है। हमारे गट को यानी कोलोन को भी ये साफ करता है, बॉडी की इम्यूनिटी को भी इम्प्रोवाइज करता है, बॉडी को हाइड्रेशन रखता है या बॉडी में पानी का कंटेंट ज़्यादा रहता है, ब्लड ज़्यादा पतला रहता है तो स्किन की हेल्थ भी इंप्रूव होती है, बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है तो बॉडी में टॉक्सिन्स जो है उनको कम करता है। इसके अलावा कुछ हद तक कैंसर में भी मदद करता है, कैंसर के चांसेस को भी कम करता है और वेट लॉस करने में भी थोड़ी सी मदद करता है। कंपेरेटिवली जो लोग सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह पीते हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा एसिडिक तत्व रहता है तो वो बॉडी में फ्री रेडिकल्स बनाता है और वो ज़्यादा नुकसान करता है। तो जो लोग ज़्यादा सॉफ्ट ड्रिंक्स पीते हैं उनके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है क्योंकि बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। इसके अलावा ग्रीन टी में भी इसी तरह के एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं तो वो भी कुछ हद तक बेनिफिट माना जाता है। इस क्या इसके कोई साइड इफेक्ट्स हैं? देखिए, अभी तक जितने भी स्टडीज़ हुए हैं वो ये बोलते हैं कि मे भी थोड़ा डाइजेशन को अफेक्ट कर सकता है, पेट के एसिडिक कंटेंट को कम कर सकता है। तो जो लोग को एसिडिटी नहीं है या जिनका डाइजेशन का प्रॉब्लम, उनका थोड़ा डाइजेशन इससे प्रॉब्लम आए इस हो सकता है, पर अदरवाइज इसके कोई बहुत ज़्यादा ऐसे साइड इफेक्ट्स नहीं है। अब alkaline water हमें नेचुरल लेना चाहिए कि आर्टिफिशियल लेना चाहिए? नेचुरल alkaline water वो होता है जो रॉक्स से लिया जाता है, यानी पहाड़ में जो झरने वगैरह होते हैं या पहाड़ में जो स्प्रिंग्स होता है जिसमें ज़मीन के अंदर से पानी निकलता है, वो नेचुरल अल्कलाइन होता है जो कि पत्थरों से निकलता है और पत्थरों के लेयर के ऊपर से वो क्रॉस होता है। तो बेसिकली इसमें अल्कलाइन मिनरल्स ऐड हो जाते हैं जिसकी वजह से नेचुरल alkaline water होता है। पर ऑब्वियसली इस तरह का पानी बहुत ज़्यादा ईजिली अवेलेबल नहीं होता, कॉस्ट भी ज़्यादा रहेगा, तो इसलिए I am not sure कि नेचुरल alkaline water इतना ईजिली अवेलेबल है। इसके अलावा आर्टिफिशियली उसको प्रिपेयर करने के लिए एक आयनाइजर करके डिवाइस होता है। आयनाइजर करके डिवाइस में वाटर के आयनिक तत्व जो है, जो उसका एसिडिक तत्व है और अल्कलाइन तत्व है, उनको सेपरेट कर दिया जाता है। उसमें फिर एसिडिक तत्व को कम कर दिया जाता है, अल्कलाइन तत्व को बढ़ा दिया जाता है, यानी जो एसिडिक वाटर है उसको बाहर निकाल दिया जाता है, alkaline water को बॉटल कर लिया जाता है, तो ये बेसिकली ज़्यादा अल्कलाइन कंटेंट उसमें हो जाता है। तो इस तरह से इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। ज़्यादातर जो कमर्शियली अवेलेबल है वो आर्टिफिशियली प्रिपेयर्ड वाटर है, उसको पहले फिल्टर आउट कर दिया जाता है रिवर्स ऑस्मोसिस करके, उसके बाद उसको आयनाइजर से आयनिक कंटेंट को सेपरेट करके इसको बनाया जाता है। तो ज़्यादातर जो मार्केट में अवेलेबल है वो आर्टिफिशियल है। नेचुरल वाला माना जाता है कि ज़्यादा अच्छा है, उसमें मिनरल्स का कंटेंट ज़्यादा होता है। आर्टिफिशियल वाले में ऊपर से एडिटिव मिनरल्स वगैरह डालते हैं तो ऑब्वियसली उसमें उतना अच्छा आपको बेनिफिट्स नहीं मिलेगा। तो अगर नेचुरल अवेलेबल है alkaline water तो ज़्यादा अच्छा मान सकते हैं उसको, आर्टिफिशियल वाले को कंपेरेटिवली उतना अच्छा नहीं माना जाएगा। ज़्यादातर जो अवेलेबल है वो आर्टिफिशियल है। अब आते हैं प्रैक्टिकल बात पर कि क्या ये एक्चुअल यूटिलिटी है कि नहीं, और क्या एडिशनल कॉस्ट जो हम alkaline water के लिए पे कर रहे हैं रेगुलर पानी के बदले, क्या वो एक्चुअली वर्थ है कि नहीं। तो देखिए बेसिकली ये मेरा गट फीलिंग ये है कि ये मार्केटिंग ज़्यादा है, एक्चुअल यूटिलिटी बहुत कम है। इसके जो भी बेनिफिट्स है उसकी कोई बड़ी स्टडी नहीं हुई है। उसमें कोई ऐसा नहीं है कि दस हज़ार लोगों को उन्होंने हार्ट पेशेंट्स को alkaline water पिलाया, दस को एसिडिक हो या नॉर्मल पानी पिलाया और उसमें मृत्यु दर में बहुत सिग्निफिकेंट डिफरेंस मिला, या एसिडिटी वाले पेशेंट्स में भी इतने पेशेंट्स को उन्होंने alkaline water दिया और बाद में देखा कि उनके सिम्टम्स कितने कम हो गए। ये ज़्यादातर हाइपोथेसिस के बेसिस पर चलता है कि शायद ये देने से फ़ायदा होगा। और एंटीऑक्सीडेंट्स की जहाँ तक बात है, एंटीऑक्सीडेंट्स के साथ बहुत बड़ी स्टडीज़ भी जो हुई है जिसमें बहुत हाई डोज एंटीऑक्सीडेंट्स भी दिया गया है, विटामिन सी और विटामिन ई के बहुत अल्ट्रा हाई डोजेज भी पेशेंट को दिए गए, उसमें भी स्टडीज़ पूरी तरह से फेल हुई थी पेशेंट की मृत्यु दर में कुछ भी डिफरेंस डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए कि पेशेंट को एक्चुअली कुछ फ़ायदा हुआ था, ऐसा ये किसी भी स्टडी ने साबित नहीं किया है। तो आज के डेट में मैं फ्रैंकली रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसके लिए जाएँ, क्योंकि मेरा गट फीलिंग ये है कि मार्केटिंग ज़्यादा है, इसमें आपका पानी का कॉस्ट नेचुरली बढ़ जाएगा। बहुत साल पहले नलों से लोग पानी पीते थे, सालों पहले लोगों ने ये कॉन्सेप्ट लेके आए कि मिनरल वाटर पीना चाहिए, बॉटल पानी पीना चाहिए, और आज के डेट में आप मान के चलिए एक तरह से स्टेटस सिंबल जैसा ही है, ज़्यादातर लोग बॉटल वाटर ही पीते हैं और जो पानी फ्री में मिलता था उसके लिए हम आज के डेट में बीस रुपये से पचास रुपये सौ रुपये भी पे करते हैं। हम मान के चलते हैं कि बॉटल पानी है तो वही अच्छा है, बिना बॉटल का पानी है तो अशुद्ध है। कुछ सच्चाई भी है इसमें कि ऑब्वियसली जो फ्री नल का पानी वगैरह मिल रहा है उसका प्योरिटी वगैरह का थोड़ा इशू हो सकता है, लेकिन ये कि हर आदमी बॉटल पानी ही पिए और बॉटल पानी को ही आ, पीना सबसे ज़्यादा हेल्दी माना जाता है, ये कंपेरेटिवली मुझे लगता है गलत चीज़ है। और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा कंपनीज को डेफिनेटली फ़ायदा होता है, लेकिन एक्चुअल में पेशेंट को फ़ायदा हो रहा है कि नहीं वो डाउटफुल है। तो वैसे alkaline water का भी मुझे जहाँ तक लगता है कि जब तक इसके लिए कोई बड़ी डेटा या बड़ी स्टडीज़ नहीं आ जाती जो एक्चुअली शो करती है कि नहीं alkaline water पीने से मृत्यु दर में इतना सिग्निफिकेंट बेनिफिट मिल रहा है, एंटीऑक्सीडेंट तत्व जो मिल रहे हैं उससे पेशेंट का मृत्यु दर कम हो रहा है, या जैसे कि हमने हाइपर विस्कोसिटी की बात की कि पानी को ब्लड को ज़्यादा पतला करेगा तो उससे क्या हार्ट अटैक आने का चांस कम हो रहा है, ऐसी कोई स्टडी जब तक नहीं आती तब तक मैं फ्रैंकली रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसके लिए जाएँ। आप अपना ही पैसा बर्बाद करोगे और आप पियोगे इस हिसाब से कि इसमें आपको बहुत शुद्ध हो जाएगा और बहुत फ़ायदा मिलेगा। At the end of the day जो एक्स्ट्रा खर्चा आप करोगे उसमें आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, I am doubtful. हाँ, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं और आप लेना चाहते हैं तो ऑब्वियसली मैं मना भी नहीं कर रहा हूँ, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि नहीं कोई पेशेंट मुझे बोला कि नहीं मैं alkaline water के खिलाफ हूँ और मैं उसको मना कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है। आप अगर लेना चाहे तो शायद कुछ रेगुलर वाटर से बेनिफिशियल होगा, पर गिवन the fact कि वो ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा, मैं बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ, क्योंकि अभी जो डेटा है वो सिर्फ हाइपोथेसिस लेवल पे है कि शायद ऐसा होगा, बेनिफिट होगा, लेना चाहिए, पर एक्चुअल रिसर्च अवेलेबल नहीं है कि भाई ये ही करने से फ़ायदा होगा और alkaline water ही पीना चाहिए, ऐसा कोई डेटा अभी तक अवेलेबल नहीं है। तो इसलिए मैं इसको अपने लेवल पे बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ। तो आज के टॉपिक में हमने alkaline water के बारे में बात की। ये होक्स ज़्यादा है या बहुत ज़्यादा प्रोपोगंडा है या एक्चुअल में कुछ बेनिफिट है, स्टिल डाउटफुल, पर कुछ बेनिफिट्स है, अगर आप लेना चाहें तो मैं मना नहीं करूंगा। यदि इस टॉपिक को संबंधित आपकी कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशन है, कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोस बनाएं, कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए, हम उन्हें कवर करने का प्रयास करेंगे। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने इस टॉपिक को एंड तक देखा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से चैनल को कंटिन्यू करने के लिए हमें मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलती है। और जब भी हम कोई नया कंटेंट अपलोड करते हैं या कोई यूट्यूब लाइव सेशन करते हैं तो आपका उसका तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाता है, आप उस कंटेंट को देख सकते हैं, उसका बेनिफिट ले सकते हैं। जो लोग हमारे चैनल पे बहुत ज़्यादा वीडियोस जो अवेलेबल है पूरा डिटेल नहीं देखना चाहते, सिर्फ ब्रीफ समरी देखना चाहते हैं, तो उनके लिए रेगुलर बेसिस पे हम यूट्यूब शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हैं। ये सारे शॉर्ट्स हम इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी अपलोड कर रहे हैं, तो आप हमें वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हो। तो आपको ये सारा कंटेंट में सारे टॉपिक्स का ब्रीफ समरी या सेलिएंट फीचर्स मिल जाएगा, जिसका आप बेनिफिट ले सकते हैं। और जो लोग हमारे चैनल पे बहुत ज़्यादा टॉपिक्स ढूंढने में दिक्कत होती है तो उनके लिए आप हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट पर जाइए, जिस तरह की बीमारी और कंटेंट आप देखना चाहते हैं वो स्पेसिफिक प्लेलिस्ट पर जाइए, तो आपको ज़्यादा हेल्थ रिलेटेड कंटेंट मिलेगा, ज़्यादा स्पेसिफिक कंटेंट मिलेगा, बिना ज़्यादा ढूंढने की मेहनत करें।